दोस्तों, आज मैं आपको अपने होम गार्डन में गमले में Yellow Grapes टमाटर उगाने की पूरी जानकारी देने वाला हूँ। इसमें मैं टमाटर के बीज लगाने से लेकर इस तरह से जो टमाटर अब मैच्योर हो गए हैं इनकी हार्वेस्टिंग तक का कंप्लीट अपडेट दूंगा कि आपको क्या-क्या केयर करनी है, कैसे बीज लगाने हैं, कैसे पौधा लगाना है, किस तरह के Grow Bag में लगाना है, क्या-क्या खाद देना है और इन टमाटर के पौधों को किस जगह पर रखना है ताकि आपको मेरे जैसा रिजल्ट मिले। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कि कैसे आप अपने घर पर ही गमले में Yellow Grapes टमाटर उगा सकते हैं। जो आप ये सामने देख रहे हैं ये Yellow Grapes टमाटर लगे हुए हैं और इनका नाम इनके साइज के कारण ऐसा पड़ा क्योंकि यह एक चेरी टमाटर की वैरायटी है जो लगभग एक इंच लंबा होता है और देखने में बिल्कुल आ, अंगूर की तरह दिखता है, मतलब ग्रेप्स की तरह दिखता है, इसलिए इसका नाम रख दिया गया है Yellow Grapes टमाटर। अब ये है तो वैरायटी चेरी टमाटर की, लेकिन इसे जो उगाने का तरीका है वो नॉर्मल टमाटर से थोड़ा सा अलग है। तो क्या अलग है वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलेगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना है आपको। साथ में वीडियो अच्छा लगे तो LIKE ज़रूर करें, SHARE ज़रूर करें। LIKE करना SHARE करना बिल्कुल फ्री है। अब देखिए ये जो टमाटर हैं ये आप सर्दियों में उगा सकते हैं, गर्मियों में उगा सकते हैं। सर्दियों के लिए अक्टूबर नवंबर का समय बहुत अच्छा होता है लगाने के लिए, और अगर आप गर्मियों में लगाना चाहें तो जनवरी फरवरी का समय बहुत अच्छा है, जब बारह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होने लगे उस समय आप लगा दें, और तीस डिग्री सेल्सियस के ऊपर टेम्परेचर नहीं जाना चाहिए वरना इसमें फूल गिरने की समस्या हो सकती है। अब इस तरह के टमाटर लगाने के लिए सबसे पहले आपको इसके बीज लेने होंगे। तो आपको ये बीज मिलेंगे वेबसाइट organic बाजार डॉट नेट पर। ये देखिए टोमेटो Yellow Grapes के ये बीज हैं और आप ये बीज खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको लगभग पच्चीस बीज मिल जाएंगे जो आप, जिससे आप पौधे बना सकते हैं। अब पौधे बनाने के लिए हमें करना क्या होगा, तो सबसे पहले तो हमें ये बीज जो है लगाने होंगे किसी भी सीडलिंग ट्रे में या फिर इस तरह के पॉट में। तो कोई दोनों तरीके सही हैं। आप सीडलिंग ट्रे में एक एक बीज लगा दें या इस तरह के जो ये थर्माफोम पॉट है या किसी भी तरह का पॉट जिसमें जिसकी गहराई चार से छः इंच हो, उसमें आप टमाटर Yellow Grapes के सीड लगा दीजिए। लगभग आधे इंच की गहराई पर इसे लगाना है और भी कम, आधे, आधा इंच से भी कम गहराई पर लगाना है, ज़्यादा गहराई पर नहीं लगाना है वरना सीड का जर्मिनेशन सही नहीं होगा। सीड लगा दिए हमने, ऊपर से इसमें मिट्टी डाल दी, फिर इसमें पानी डालकर रख दिया इसे सेमी शेड एरिया में। लगभग सात से दस दिन में ही सीड जर्मिनेट हो जाते हैं और ये जो आप रिजल्ट देख रहे हैं लगभग बीस से पच्चीस दिन में पौधे इतने बड़े हो जाएंगे।
अब जो टमाटर है इसके पौधे सीडलिंग मेथड से लगाए जाते हैं, मतलब पहले आपने ये पौधे बना लिए, फिर आप इन पौधों को इस तरह से किसी दूसरे Grow Bag में लगाएंगे। तो सीडलिंग को ट्रांसफर किया जाता है, मतलब ये ट्रांसफर मेथड है। अब जब आपके पौधे चार से छः इंच के हो जाएं तो आप इन्हें किसी भी बड़े Grow Bag में जिसकी साइज बारह बाई बारह इंच जैसे आप ये सामने देख रहे हैं, या फिर पंद्रह बाई पंद्रह इंच के Grow Bag में लगा दीजिए। टमाटर लगाने का जो सही तरीका है वो मैंने वीडियो में बताया है, फिर भी मैं आपको बता दूं, आप वह वीडियो देख सकते हैं। आपके right side I button show हो रहा है, उसमें आप जान जाएंगे कि टमाटर लगाने का सही तरीका क्या है। जब भी हम टमाटर लगाते हैं, जब सपोज कीजिए हमें इस टमाटर को लगाना है, तो हमने क्या किए, यहाँ से ये दोनों पत्ते हटा दिए और हम इतनी गहराई तक इस टमाटर को मिट्टी में दबा देंगे। टमाटर को ज़्यादा से ज़्यादा गहराई पर लगाया जाता है। इसके पीछे का जो रीज़न है वो यह है कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे साइड में देखिए ये वाइट वाइट आपको जो इसके हेयर्स दिख रहे हैं, यहाँ से रूट निकल कर आती हैं और ये पूरी स्टेम से रूट ग्रो हो जाती हैं। इससे हमारा टमाटर बहुत ही, टमाटर का पौधा बहुत ही मजबूत बनता है। तो इसे ज़्यादा गहराई पर हमें लगाना है। टमाटर का पौधा हमने लगा दिया, अच्छे से गहराई पर लगाया। अब आप इसे रख दीजिए फुल सनलाइट पर। Yellow Grapes टमाटर को छः से आठ घंटे की सनलाइट की ज़रूरत होती है, तो आप इसे ऐसे एरिया में रखें जहां पर इसे फुल सनलाइट मिले। और अगर आप समर में, मतलब गर्मियों के समय इस टमाटर को लगा रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा सुबह के समय की धूप मिले, शाम के समय की धूप से इसे बचाना है, मतलब तेज गर्मी से आपको इसे बचाना है। टमाटर लगा देने के बाद इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। अब एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि जिस मिट्टी में आप इसे लगाएंगे उसकी क्या खासियत है। तो जिस मिट्टी में आप इसे लगाएं वो वेल ड्रेन पॉटिंग सॉइल होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा उसमें न्यूट्रिशन होना चाहिए। इसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा उसमें कंपोस्ट मिलाएं, मतलब कि गोबर की खाद, बर्मी कंपोस्ट। आप तीन हिस्से में एक एक हिस्से खाद, एक हिस्सा बर्मी कम, एक हिस्सा गोबर की खाद या बर्मी कंपोस्ट, एक हिस्सा मिट्टी और एक हिस्सा कोकोपीट ले सकते हैं। इस तरह से जब आप पॉटिंग मिक्स बनाएंगे तो उसमें बहुत अच्छा आपको Yellow Grapes टमाटर का रिजल्ट मिलेगा। साथ में इसमें बोन मील, नीम खली, मस्टर्ड केक, सीवीड ग्रेन्यूल्स, ऐसे फर्टिलाइजर की थोड़ी थोड़ी मात्रा आप मिला सकते हैं। गमले की मिट्टी कैसे बनाना है इस पर पूरा वीडियो मैंने आ, बनाया हुआ है, तो आपके राइट साइड पर आई बटन शो हो रहा है, वहां जाकर आप देख लें। इसके बाद हमने मिट्टी बनाकर मिट्टी भरकर पौधा लगा दिया और उसे अच्छी धूप में रख दिया। अब ज़रूरत होती है समय समय पर इसमें फर्टिलाइजर देने की। तो Yellow Grapes टमाटर को आ, कहें तो अच्छी मात्रा में न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसमें जो फ्रूटिंग होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। अगर मैं बात करूं तो आप देखिए सिंगल स्टेम टमाटर है और यहाँ से ही ये टमाटर लगना शुरू हो गए हैं। और यहाँ से अगर आप देखेंगे तो इस एक पौधे में Yellow Grapes टमाटर के लगभग दो सौ के आसपास टमाटर अभी लगे हुए हैं।
और ये पहले ग्रीन होते हैं और उसके बाद ये येलो हो जाते हैं। पहले किस तरह के होंगे? इस तरह से ग्रीन होंगे और लगभग 75 दिन में ये इस तरह से येलो हो जाते हैं और येलो ही बना रहेगा, ये रेड नहीं होगा, इसलिए इसका नाम Yellow Grapes Tomato है। और फिर आप यहाँ से इसे तोड़ सकते हैं और बिल्कुल खाने में टमाटर के जैसा ही टेस्ट लगता है, जैसा हमें रेड टमाटर में टेस्ट आता है। अब क्या करना है आपको, जब एक टमाटर लग जाए तो उस समय आपको इसे सहारा देना है। मतलब इसकी स्टेम इतनी मजबूत नहीं होती कि ये खुद का जो है वजन उठा पाए और इसमें लगने वाले इस तरह से टमाटर का उठा पाए। तो इसके लिए हमने ये जो बांस की लकड़ी आप देख रहे हैं इसका सहारा लिया है। आप टोमेटो केज बना सकते हैं, सिंगल लकड़ी से भी ये काफ़ी अच्छे से इसमें सद जाता है, मतलब काफ़ी अच्छे से ये होल्ड हो जाता है और केज में भी ये काफ़ी अच्छे से होगा। तो इस तरह से हमने लकड़ी लगा दी। लकड़ी को सीधा स्टेम के पास से नीचे हमें दबा देना है मिट्टी में ही, और इसी के सहारे हम इस जूट की रस्सी से स्टेम को बांध देंगे। तो सहारा देना बहुत ज़रूरी है, वरना आपके टमाटर का स्टेम एक समय ऐसा आएगा कि टूट जाएगा। तो सहारा बहुत ज़रूरी है। और कब दे सकते हैं, तो जब आपने ये टमाटर लगा दिया, इसी समय आप साइड में लकड़ी लगा दीजिए, या फिर आप इसको थोड़ी और ग्रोथ हो जाती है तब लगा दीजिए, दोनों ही समय सही है। इसके बाद अब बात आती है फर्टिलाइज़र की कि कौन-कौन से फर्टिलाइज़र देने हैं। तो हर 15 से 20 दिन में आपको Yellow Grapes टमाटर में फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत होगी। तो शुरुआती दौर में तो आप इसमें सरसों की खली की लिक्विड खाद दे सकते हैं और बर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। जब इसमें फूल आने लगें, जो कि लगभग 50 दिन में आने लगते हैं, तो जब इसमें फूल आने लगें तब आप इसमें बर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं और काउडंग कंपोस्ट दे सकते हैं। साथ में कंपोस्ट टी बनाकर दे सकते हैं, जो कि अलग-अलग तरह के कंपोस्ट से हम तैयार करते हैं। इसके अलावा मैंने जो ये हमारे Yellow Grapes टमाटर हैं, इसमें बर्मी कंपोस्ट दिया हुआ है, काफ़ी अच्छे से उस पर पूरा वीडियो बनाया है, तो वह भी आप देख सकते हैं। साथ में यह टमाटर कैल्शियम की काफ़ी नीड इसको होती है, तो कैल्शियम की कमी ना हो इसके लिए आप चूने का पानी घोल कर दे सकते हैं या अंडे के छिलके को भी आप पाउडर बनाकर अपने Yellow Grapes टमाटर के पौधों में दे सकते हैं। चूने का पानी कैसे इस्तेमाल करना है, अंडे के छिलकों का कैसे इस्तेमाल करना है, उसका वीडियो भी चैनल पर पब्लिश है। इसके बाद आप इसकी जो टमाटर के पौधे हैं इनकी नॉर्मल केयर करेंगे। फिर आएगा समय जब ग्रोथ इसकी काफ़ी फास्ट हो जाएगी और इस समय आपको हटाने होंगे इनके सकर्स। अब सकर्स क्या होते हैं, देखिए, जैसे कि आप ये स्टेम देख रहे हैं, ये स्टेम आ रही है और इसके साइड में देखिए ये जो ग्रोथ दिख रही है तो ये सकर्स है, तो इसे हमें हटा देना है। तो इस तरह से आप लगाने के 20 से 25 दिन बाद ही इस तरह से सकर्स हटाने लगें, क्योंकि ये आने लगेंगे। और हम एक या दो मेन स्टेम आप यहाँ पर रखिए ज़्यादा स्टेम रखेंगे तो न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी होगी, सारा पौधा बहुत ज़्यादा बुसी हो जाएगा और फिर प्रॉपर न्यूट्रिशन हर एक जो है ब्रांच को नहीं मिल पाएगा। तो शकर्स हटा दीजिए, शकर्स हटाना बहुत ज़रूरी है अगर आप मेरी तरह इस तरह से ग्रोथ लेना चाहते हैं। इसके बाद आपको अगर आपके Yellow Grapes टमाटर में किसी तरह का पेस्ट अटैक दिखता है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। और कभी-कभी इसमें लीफ माइनर का अटैक भी होता है, जैसे आप ये देख रहे हैं। तो लीफ माइनर में आपको क्या करना है, इन पत्तियों को तोड़कर हटाते जाना है और नीम ऑयल का स्प्रे करते जाना है ताकि इसे हम कंट्रोल कर सकें। तो इस तरह से आप अपने घर पर गमले में Yellow Grapes टमाटर लगाकर उनसे काफ़ी ज़्यादा टमाटर ले सकते हैं। लगभग 45 से 50 दिन में इसमें फूल आना शुरू हो जाते हैं। फूल से फल बनने में लगभग 20 से 25 दिन लगते हैं। और अगर मैं बात करूं कि इस तरह से जो Yellow Grapes टमाटर हैं जो तोड़ने को कब मिलेंगे, तो लगभग 75 दिन में यह पूरा मैच्योर हो जाता है जो टमाटर का ये बंच आप देख रहे हैं। और जैसे ही यह इस तरह से येलो होता है आप इसे तोड़ सकते हैं और खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बड़े आसानी से अपने घर पर गमले में Yellow Grapes टमाटर उगा सकते हैं। मैंने इसे अलग-अलग तरह के गमले में उगाया है। सामने आप देख रहे हैं ये चार फीट बाई दो फीट बाई एक फीट का रेक्टेंगुलर Grow Bag है जो इस तरह से पीवीसी पाइप के साथ में आता है। और इसमें हमने टोटल आठ जो है पौधे लगाए हुए हैं और आप देखिए आठों के आठ पौधों से कितने सारे हमें टमाटर मिले हैं। यहाँ से पहले मैं एक बार टमाटर की हार्वेस्टिंग भी कर चुका हूँ और अभी भी आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा टमाटर लगे हैं। खासियत इसकी यही है कि अगर आप इसकी अच्छे से केयर कर लेंगे Yellow Grapes टमाटर की तो इसमें बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग होती है और ढेर सारे फल लगते हैं, क्योंकि ये चेरी टमाटर की ही वैरायटी है। तो ये Grow Bag भी आपको मिल जाएंगे हमारी वेबसाइट organic बाजार डॉट नेट पर, तो वहाँ से आप Grow Bag खरीद सकते हैं, ये सीड खरीद सकते हैं, फर्टिलाइजर, सॉइल, सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी। तो आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल गई कि कैसे Yellow Grapes टमाटर को लगाया जाता है, बीज से पौधे कैसे बनाएं, बीज कहां से लें, पौधे लगाकर इसकी क्या केयर करें और कब आपको इस तरह से टमाटर तोड़ने को मिलेंगे। इसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट हैं, आप कुछ पूछना चाहते हैं Yellow Grapes टमाटर को लेकर, आपके मन में कोई भी सवाल हो तो उन्हें आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। मैं कोशिश करूंगा आपके ज़्यादा से ज़्यादा सवालों की जवाब दे दूं। और आपको एक और चीज़ बता दूं, इसके नीचे जो आप ये देख रहे हैं ये हमने पालक लगा रखी है, क्योंकि अभी ये काफ़ी समय तक चलने वाले हैं, तो नीचे इस तरह से आप पालक या धनिया भी लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छे से हो जाती है अगर इस तरह से आप रेक्टेंगुलर Grow Bag में लगा रहे हैं।
और अगर आप नॉर्मल इस तरह के Grow Bag में लगा रहे हैं तो फिर आप एक टमाटर में कुछ भी मत लगाइए। इसमें आप देख सकते हैं कि टमाटर ही टमाटर ऊपर से नीचे तक आपको देखने को मिलेंगे। काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर आपने नहीं लगाए हैं तो ज़रूर ट्राई करें। अपने घर पर Yellow Grapes टमाटर लगाकर उनका इस्तेमाल खाने में करें। टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो LIKE करें, SHARE करें। LIKE करना, SHARE करना फ्री है। साथ में हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और इसी तरह हमारे दूसरे वीडियो देखते रहें। आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी gardening.